सुकून वहाँ नहीं जहाँ पर धन मिले, सुकून तो वहाँ है जहाँ पर मन मिले का मेला है अगर यहाँ पर मन नहीं मिलते हैं लोगों के तो यहाँ पर नजाने क्या-क्या किरते होते हैं और एक दूसरे की जान के प्यासे बन जाते हैं लोग आज की घटना कुछ इसी के उपर डिपेंड है सगाई के बाद युवक अपनी मंगेतर की हत्या करता है बीच खेत के अंदर फिर उसके सर को काटता है और सर को मुंडी को पकड़ कर हिलाता हुआ पूरे गाउं से गुजर जाता है दोस्तों उसके बाद जो होता है एक बहुत बड़ा खुला सा यहां पर होता है पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो को अंतितक जरूर देखिएगा नमस्कार मैं हूं सुदेश कुमार और तिर्शी बाचेरल में आपका स्वागत है दोस्तों हम यह वीडियो इसलिए लेकर आते हैं जिससे की लोगों के अंदर जागुकता बढ़े छोटी छोटी गलतियों से बड़े बड़े कबाडे होते हैं तो हो सके तो पहले से ही वो छोटी गलतिया ना करें तो बड़ी घटना नहीं घटेगी इसलिए हम इन वीडियो को लेकर आते हैं जिससे की लोगों को सीख मिले कि भाई उस आदमी ने ऐसे किया था तो उसके साथ ऐसा हो गया तो कभी भी इन गलतियों को ना करें इसलिए हमारी कोसिस रहती है कि आप लोगों को सही दिसा पर और सही दिसा और दसा दोनर देने का हमें आपर पूरा प्रियास करते हैं दोस्तों यह घटना करनाटक के हम्याला गाओं की है और हम्याला गाओं की अंदर एक सुब मीन्ड नाम का एक व्यक्ति रहा करता है उसकी पत्नी है पत्नी का नाम मुत्खमी है और बेटी है उनकी एक बेटी का नाम मीना है मीना पंद्रे साल की है कुछ दिन पहले ही मीना की सगाई की थी इस परिवार ने और जो लड़का होता है उसका नाम होता है और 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 अपपा 32 साल का होता है और 32 साल के लड़के से इस परिवार ने अपनी 15 साल की लड़की की सगाई कर दी थी और साधी की तैयारियों में यह परिवार जोटा हुआ था लेकिन दोस्तो एक दिन क्या होता है गाउं के अंदर जो लड़की होती है मीना वह गायब हो जाती है माबाप कहते हैं कि कहां गई आखिर किसके घर पर गई है कुछ देर के बाद गाउं का ही एक सक्स दोड़ा दोड़ा आता है माबाप के पास और कहता है कि आपकी बेटी को आपके होने वाले पती ने मार दिया खेतों में मार रहा है माबाप वहाँ पर भाग कर पहुंचते हैं लेकिन तब तक वह उनकी बेटी को मार कर वहाँ से फरार हो चुका था दोस्तो वह उस लड़की को खेतों के बीचे मार रहा था तो और भी लोग वहाँ पर आ जाते हैं सारा तमासा देख रहे थे लेकिन खुब बचाने की कोशिस की लेकिन वह है इतने में उस लड़की को मार चुका था मारने के बाद उसकी गरदन को पकड़ कर बालों को पकड़ कर पूरे गाओं मैंसे गुजरता हुआ निकलता है वहाँ से फरार हो जाता है किसी के भी हटे वेर नहीं चरता है अब यहाँ पर माबाब देखते हैं अपनी बेटी का धर तो जोर जोर से रोने लगते हैं कि आखिर हमारी बेटी ने क्या पाप किया था जो उसको ऐसी सजा मिली पंदरे साल की ही तो बेटी थी यह किसकी दुस्मन हो सकती है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर लोग एकटा हो जाते हैं और पुलिस को बुलाया जाता है पुलिस आती है गाउवाले बताती हैं कि इनका होने वाला दामाद इनकी बेटी को जान से मार गया और उसके सर को ले गया पुलिस माबाप से पूस्ताज करती है तो माबाप भी कहते हैं कि जी साब हमने 15 दिन पहले अपनी बेटी की सगाई उस व्यक्ति से की थी और अकपा से और हमने सोचा इसके पास पैसे हैं और पैसों के वज़े से हमने सगाई की पेशों की बज़े से इसलिए सगाई की कि बेटी मौज में रहेगी जिंदगी भर लेकिन हमें क्या पता था कि वही हमारी बेटी को मार जाएगा अब दोस्तों यहां पर क्या होता है वह बताते हैं घर वाले कि हमने सगाई तो कर दी थी लेकिन किसी ने चैल्ड मेरिज ब्यूरो वालों के पास फॉन कर दिया और बता दिया कि लड़की नाबा ले गए और ये लोग उसकी साधी 32 साल के पुरुष से कर रहे हैं चैल्ड मेरिज ब्यूरो वाले घर पर आते हैं और माबाप को डराते हैं कि अगर तुमने उस बच्ची की साधी की तो पॉक्स वैक लगा दिया जाएगा और तुम जेल में जाओगे वह अभी नाबा ले गए उसकी साधी तुम नहीं कर सकते हो दोस्तो माबाप ड़ जाते हैं और माबाप से यह कह देते हैं यह 18 साल की जब हो जाए तब साधी कर लेना तो माबाप डर करके अपने होने वाले दामाद और उसके घरवालों से कह देते हैं कि भाई अब हम अपनी लड़की की साधी नहीं कर सकते क्योंकि यह बच्ची है साधी इसकी तब होगी जब 18 साल की हो जाएगी तब तुम आजाना बरात लेकर और हम इसकी साधी कर देंगे लेकिन दोस्तों यह है बात जो होना वाला पती होता है जिसका नाम होता है और अकपा उसको पसंद नहीं थी वह अभी साधी करना चाहता था वह अब परिवार के लोगों का दुस्मन हो जाता है और अब यहां पर उसको ऐसा लगता है कि इस परिवार वालों ने ही मन से मना किया है यह मेरी साधी होना नहीं चाहती है दोस्तों पुलिस वालों को इस बात की पता लग जाती है कि इसी वज़े से उसने इस लरकी को मारा होगा चार दिन के लास बाद दूसे गाव के जंगल में उस ओरा कप़ा की लास मिलती है तो वहां पर आम जो गुजर रहे होता यह दो पुलिस को इंफर्म करkim कर देती है वहां पर पिड के नीचे और कंप़ा की लास पड़ी होई है सायद उसने जहर खाया था क्योंकि मुग से जाग निकल रहे थे और जो लड़की का सर था होने वाली पत्नी का सर आम के पेड़ पर टेहनी पर लटकाया हुआ था पुलिस लास को अपने कबजे में लेती है और उस लास को पोस्ट बाड़म के लिए भेज देती है तो पता चलता है इसने कीटना सक खाकर अपनी जान दी है तो अब यहाँ पर पुलिस और चारवीन करती है तो पुलिस को यह भी पता चलता है कि औरा कपा जो होने वाला दुला था वे अपनी होने वाली पत्नी मीना की बड़ी बेहन को भी मारना चाहता था क्योंकि बड़ी बेहन भी इस रिष्टे को नहीं होने में खुश थी वे भी यह कहती थी कि हमारी बेहन भी बच्ची है तो यहाँ पर जो पती होता है उसकी आँखों में अपनी होने वाली पत्नी की बड़ी बेहन भी चर जाती है लेकिन उसको मारने का मौका इसको नहीं मिला था तो इसने अपनी होने वाली पत्नी को ही मार दिया और दोस्तों यहाँ लाकर के उसके सर को लटका दिया और फिर खुद ने भी जैर कहा कर अपनी जान दे दी अब यहां पर दोस्तों आप क्या कहना चाओगे इस घटना के बारे में मैंने शुरुआत में कहावत कही थी कि सुकून वहां नहीं जहां धन मिले सुकून तो वहां है जहां मन मिले तो पैसों के पीछे बहुत सारे माबाप भागते हैं हमारी बेटी अमीर घर में जाएगी तो उसकी मौज हो जाएगी चाहिए दूला कितना भी एजड हो या फिर दूले में कोई कमी हो या कुछ भी हो माबाप यह गलत डिसीजन लेते हैं और दोस्तों दूसरी बात मैं यह भी कहना चाहता हूं कि लड़कियों की साथ इस समय से कर देनी चाहिए वरना जब समय निकल जाता है तो फिर उनके ने कितने बॉइफ्रेंड होते हैं बॉइफ्रेंड बनाकर बॉइफ्रेंड के साथ का सम्मान चुराया है जो किसी को ले करके भाग गई तो लड़कियों की साथ इस समय पर ही करनी चाहिए वर ना फिर तो फेरी हो जाता है आप इस घटना के बारे में जो भी कुछ कहना चाहते हैं अपनी रायकाव इंबोक्स में लिख सकते हैं लोगों साथ सेर कर सकते हैं जबारत